विंध्या पर्वत या विंध्याचल पर्वत श्रृंखला भारत के पश्चिमी मध्य में स्थित प्राचीन गोलाकार पर्वतों की श्रृंखला है। विंध्याचल पर्वत भारत उपखंड को उत्तरी भारत व दक्षिणी भारत में बांटती है। विन्ध्याचल विंध्या जमा अचल अर्थात विंध्याचल पर्वत के नाम से बना है। विंध्याचल पर्वत श्रेणी पहाड़ियों की टूटी फूटी श्रृंखला है। इस श्रृंखला का पश्चिमी अंत गुजरात में पूर्व में वर्तमान राजस्थान व मध्य प्रदेश की सीमाओं के नज़दीक है। यह श्रृंखला भारत के मध्य से होते हुए पूर्व व उत्तर से होते हुए मिर्जापुर में गंगा नदी तक जाती है। इस श्रृंखला के उत्तर व दक्षिण का इलाका रहने लायक नहीं है, जो विंध्य व अरावली श्रृंखला के बीच में स्थित है, जो दक्षिण से आती हुई हवाओं को रोकती है। विंध्या से, विंध्या में सबसे प्रसिद्ध है यहाँ के सफ़ेद शेर। इस पर्वतमाला का विस्तार उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, बिहार तक है। विंध्याचल पर्वत का विस्तार लगभग एक हज़ार छियासी किलोमीटर तक है। विंध्याचल पर्वत मालवा पठार का दक्षिणी छोर बनाते हुए और इसके बाद दो शाखाओं में बटे हुए हैं, कैमूर श्रेणी और दक्षिणी शाखा। कैमूर श्रेणी जो सोन नदी के उत्तर से पश्चिमी बिहार राज्य तक फैली है तथा दक्षिणी शाखा जो सोन और नर्मदा नदी के ऊपरी क्षेत्र के बीच मैकल श्रेणी अर्थात अमरकंटक पठार में सतपुड़ा पर्वत श्रेणी से मिलती है। मालवा पठार के दक्षिण से आरंभ होकर यह श्रेणी पूर्व की ओर मध्य प्रदेश तक विस्तृत है। यह भारत को दक्षिण भारत से अलग करती है। विंध्य शब्द की व्युत्पत्ति विध धातु से कही जाती है। भूमि को बेध कर यह पर्वतमाला भारत के मध्य में स्थित है। विंध्या की गणना सप्तकुल पर्वतों में है। विंध्या का नाम पूर्व वैदिक साहित्य में नहीं है। वाल्मीकि रामायण किष्किंधा कांड में विंध्या का उल्लेख संपाति नामक गृध्रराज ने किया है। महाभारत भीष्म पर्व में विंध्या को कुल पर्वतों की श्रेणी में परिगणित किया गया है। श्रीमद् भागवत में भी विंध्या का नाम उल्लेख है। कालिदास ने कुश की राजधानी कुशावती को विंध्या के दक्षिण में बताया है। कुशावती को छोड़कर अयोध्या वापस आते समय कुश ने विंध्या को पार किया था। अपनी समतल या बलुआ पत्थर संरचना के कारण ये पर्वत समतल शिखर युक्त और पठार जैसा लगते हैं। चंबल, बेतवा, केन और टोंस, तमसा, काली सिंध, सोन, पार्वती नदियों का उद्गम यहीं से हुआ है। देश की इक्यावन शक्ति पीठों में से एक माँ विंध्यवासिनी का मंदिर इसी पहाड़ पर बना हुआ है। पुराणों के अनुसार इसके अंतर्गत रोहतासगढ़, चुनारगढ़, कलिंजर आदि अनेक दुर्ग हैं तथा चित्रकूट, विंध्याचल पर्वत, विंध्याचल आदि अनेक पावन तीर्थ हैं। पुराणों के अनुसार इस पर्वत ने सुमेरु से ईर्ष्या रखने के कारण सूर्यदेव का मार्ग रोक दिया था और आकाश तक बढ़ गया था, जिसे अगस्त्य ऋषि ने नीचे किया। इसकी कई छोटी बड़ी पहाड़ियों को विकास के नाम पर काट दिया गया है। इन श्रेणियों में बहुमूल्य हीरे युक्त एक भ्रंशीय पर्वत भी है। तो ये थी विंध्याचल पर्वत के बारे में पूरी जानकारी। ऐसी ही और जानकारी पाने के लिए वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.